Namaskar dosto, apka swagat hai hamare channel technicalbajrangi में। आज मैं आपको inductor और capacitor के जो difference होता है, inductor vs capacitor, यानी उसके बीच difference क्या होता है, वो कोई भी सर्किट में काम कैसे करते हैं, वो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। चलिए देखते हैं, inductor से शुरू करते हैं। Inductor होता क्या है उसके बारे में बता रहा हूँ। सिंबल यहाँ पे दिख रहा है आपको कि एल ए कॉइल जैसा दिख रहा है सिंबल, ये inductor का सिंबल होता है। और ये कोई भी सर्किट में काम कैसे करता है, वर्क कैसे होता है, इसका यूज कैसे कर सकते हैं हम, चलिए बताता हूँ। तो सर समझिए एक सर्किट है, यहाँ पे मैंने सिंपल एक सर्किट ली हुई है, यहाँ डीसी वोल्टेज दिया हुआ है और एक रजिस्टर है और inductor रखा हुआ है। तो ये वर्किंग कैसे करता है, स्टार्टिंग में जो होता है इसमें जो वोल्टेज होता है ये जीरो होता है। एक तरह आप यहाँ पे वोल्टेज देते हो तो एक ओपन सर्किट की तरह काम करता है। कैसे? ओपन सर्किट की तरह। यहाँ समझिए कि inductor है ही नहीं, यहाँ पे कुछ नहीं है, ये इसका समझें तो यहाँ पे कुछ नहीं है, यानी ओपन सर्किट की तरह काम करता है। यानी यहाँ वोल्टेज जो हम मापेंगे वो मैक्सिमम होगा, जो वोल्टेज वो मैक्सिमम होगा और करंट जीरो होगा। यानी यह फ्लो चार्ट यहाँ पे दिया हुआ है, एक ग्राफ मैंने बनाया हुआ है। तो स्टार्टिंग में क्या होता है, जो टाइम जीरो, यहाँ टाइम समझिए जीरो है, तो स्टार्टिंग में क्या होता है कि वोल्टेज एकदम मैक्सिमम होता है और करंट जीरो होता है। जैसे जैसे टाइम बढ़ते जाता है और हम यहाँ वोल्टेज दिया हुआ है और टाइम बढ़ते जाता है, देखिए वोल्टेज इसमें से एक घटते जाता है, घट रहा है, वोल्टेज घट रहा है, यानी ये सोर्स अब यहाँ पे एक लिंक हो गई, यहाँ पे लिंक जुड़ गई है, यानी यहाँ से करंट फ्लो होने लगता है और करंट देखिए मैक्सिमम होने लगता है, बढ़ते जाता है और वो वोल्टेज घटते घटते जीरो हो जाता है और करंट मैक्सिमम हो जाता है। यानी inductor का यूज यह है कि कोई भी सर्किट को जो हम करंट देते हैं तो उसको अपोज करता है, यानी कम करंट हो तो भी अपोज करता है और ज़्यादा करंट दे दे तो उसको रोकता है, यानी वो करंट की लिमिट बनाए रखता है, लिमिट बनाए रखता है। यानी यहाँ पे समझिए कि यहाँ पे थोड़ा कोई भी डिवाइस है यहाँ पे, यहाँ पे रखा हुआ है और अचानक से यहाँ पे करंट बढ़ गया, तो ये जो inductor है ये डिवाइस को डैमेज होने से बचा सकता है। यानी ये यहाँ पे जो करंट होगा वो एकदम इंस्टेंट ऐसा मैक्सिमम नहीं हो पाएगा, ये धीरे धीरे करंट इंक्रीज होगा, धीरे धीरे इंक्रीज होगा। तो चलिए inductor के बारे में आप समझ गए। और हाँ, एक इसमें इम्पीडेंस होता है, इसका कैसे माप सकते हैं, तो इम्पीडेंस होता है वो उसको मापने के लिए एल ए जो होता है एंगुलर फ्रीक्वेंसी है, यानी एंगुलर फ्रीक्वेंसी कैसे मालूम कर सकते हैं कि टू फाइव एफ, यानी से इसका मतलब यह है कि इम्पीडेंस जो होता है inductor का वो फ्रीक्वेंसी के ऊपर डिपेंड करता है। अगर फ्रीक्वेंसी बढ़ती है तो इम्पीडेंस जो inductor का वो भी बढ़ेगा। तो चलिए दूसरा जो है capacitor के बारे में जानते हैं। तो capacitor का यहाँ सिंबल दिया हुआ है, देखिए एक बैटरी जैसा दिखा हुआ है। बैटरी में हम सिंबल प्लस और माइनस देते हैं, लेकिन इसमें देखिए ये सेम टू सेम यहाँ बीच में डाई इलेक्ट्रिक होता है मटेरियल, यहाँ पे प्लस माइनस हम अप्लाई करते हैं और ये चार्ज होता है।
तो चलिए इसको सर्किट के जो थ्रू समझते हैं, सर्किट में डाला हुआ है देख रहे हैं आप, तो इसमें भी डीसी वोल्टेज अप्लाई किया हुआ रजिस्टर है और यहाँ पे capacitor है। तो इसका वर्क क्या है, तो इसमें inductor का एकदम बिल्कुल उल्टा होता है, बिल्कुल जो एकदम इन्वर्स काम करता है, यानी उल्टा होता है। इसमें क्या होता है कि जब हम यहाँ पे सप्लाई देते हैं स्टार्टिंग में जीरो, जो टाइम स्टार्टिंग होता है वहाँ इसमें करंट मैक्सिमम होता है, ये शॉर्ट सर्किट की तरह काम करेगा, यहाँ पे शॉर्ट हो जाएगा, यानी कोई भी सर्किट है उसमें अगर शॉर्ट हो जाए, यहाँ वोल्टेज दे रहे हैं, यहाँ पे शॉर्ट हो जाए तो यहाँ करंट एकदम मैक्सिमम होगा, मैक्सिमम करंट यहाँ स्टार्टिंग में हो रहा है। उसके बाद धीरे धीरे capacitor जो चार्ज होना शुरू करेगा, वैसे जैसे चार्ज होगा वैसे वैसे करंट घटता जाएगा और करंट कम होते होते हो जाएगा। उसके बाद ये जो वोल्टेज यहाँ पे हम अप्लाई कर रहे हैं वो सेम टू सेम वोल्टेज यहाँ पे आ जाएगा, यानी पूरा जब capacitor चार्ज हो जाएगा तो वोल्टेज कांस्टेंट हो जाएगा और यहाँ पे वोल्टेज स्टोर हो जाता है एक तरह से। यहाँ पे समझिए कि यहाँ पे वोल्टेज ये हमने पावर सप्लाई यहाँ पे जो दे रहे हैं डीसी वोल्टेज, ये छोड़ देवे, हटा देवे, इसको स्विच यहाँ समझिए स्विच रखा हुआ है, इसको ओपन कर देवे तो यहाँ पे जो यहाँ इस टाइम यहाँ पे जो टाइम दिया हुआ इस टाइम ये इसके बराबर हो जाएगा, यानी ये भी एक बैटरी की तरह यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें भी इसका एक इम्पीडेंस होता है। ये क्या है capacitor, ये वोल्टेज को डिफेंड करता है, वोल्टेज को रोकता है बढ़ने से। अचानक कोई भी यहाँ पे समझिए inductor क्या था कि यहाँ करंट अगर मैक्सिमम हो जाए तो उसको यहाँ जो डिवाइस कोई भी रखी हुई है, समझिए कोई डिवाइस रखी हुई है तो उसको प्रोटेक्ट करता था। यहाँ पे जो capacitor है वो वोल्टेज मैक्सिमम हो जाए अचानक से तो ये वोल्टेज को अचानक से बढ़ने नहीं देता, धीरे से यानी धीमे धीमे बढ़ते बढ़ते ये मैक्सिमम होता है, यानी डिवाइस इससे प्रोटेक्ट हो जाती है। तो इसका इम्पीडेंस समझते हैं, इम्पीडेंस वही है उसका इन्वर्स है, जो inductor था capacitor इन्वर्स एक तरह से है। तो इम्पीडेंस इसका होता है जेड यानी वन अपॉन सी जो एंगुलर फ्रिक्वेंसी है, एंगुलर फ्रिक्वेंसी यानी एफ, यानी इसका मतलब ये होगा कि एफ जैसे जैसे बढ़ेगा वैसे वैसे इसका इम्पीडेंस घटता जाएगा। थैंक यू दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मेरे वीडियो के नीचे जो सब्सक्राइब बटन लाल बटन दी है उस पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए ज़रूर नोटिफिकेशन जो बेल जैसा आकार का जो घंटी दी हुई है उसके ऊपर क्लिक करें, जिससे आपको मेरी कोई भी नई वीडियो अपलोड करूँ तो उसका जो नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और लाइक ज़रूर कीजिए मेरे वीडियो को। थैंक यू दोस्तों।